Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात करने वाले हैं Patliputra University के स्टूडेंट्स के बारे में। स्टूडेंट्स यहाँ पे बहुत सारे ऐसे छात्र छात्रा हैं जो कि सेशन यहाँ पे 20-23 के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। क्या कुछ नए अपडेट्स आपके Part-2 के एग्ज़ाम फॉर्म्स के ऊपर निकल के आए हुए हैं, एग्ज़ाम्स कब से होगा इसके ऊपर निकल के आए हुए हैं, सभी के बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इसलिए वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, खासकर पाटलिपुत्र के सेशन यहाँ पे 20-23 जो भी स्टूडेंट्स Part-2 के एग्ज़ाम फॉर्म्स का वेट कर रहे हैं उनके लिए। तो सभी स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि एडमिशन्स का प्रोसेस से आप लोग हो चुके होंगे, यानी कि एडमिशन Part-2 में ले चुके होंगे। बहुत सारे कॉलेजेस में एडमिशन चल भी रहे हैं। इसी के ऊपर डिटेल से बात करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे Patliputra University से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट्स सबसे पहले दिए जाते हैं। अगर अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाए। नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा दें और बगल में एक बेल आइकन दिख रहा होगा, उसको भी ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दें। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि 15 तारीख तक बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ की एडमिशन चल रहा था, चाहे आप 20-23 सेशन Part-2 में एडमिशन ले रहे हो, चाहे आप यहाँ पे 19-22 सेशन में ले रहे हो, तो इन सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे एडमिशन चल रहा था। हो अगर आपके एडमिशन अभी तक नहीं हुआ है, क्या कारण है तो ज़रूर बताएं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। अगर नहीं हो पाया, कोई कारण से नहीं हो पाया है, तो यहाँ पे Patliputra University के सभी स्टूडेंट्स अपना कारण ज़रूर बताएं। और एडमिशन हो गया है तो आगे इस वीडियो को ध्यान से सुनें। देखिए, सबसे पहले स्टूडेंट्स बता दें कि आप सभी स्टूडेंट्स का जो यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म्स का डेट था वो मार्च में ही था, यानी कि मार्च में ही आप सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म्स का डेट था, लेकिन आप लोग का यहाँ पे लेट चल रहा था। तो सभी स्टूडेंट्स को बता दें एक्सपेक्टेड डेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एग्ज़ाम फॉर्म का क्या है। देखिए, आप सभी स्टूडेंट्स जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं 10 तारीख, यहाँ पे 10 तारीख 10/3 यानी कि 10 मार्च को आप लोग का expect date exam form date था और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एग्ज़ाम का डेट यानी कि एग्ज़ाम का डेट 20 मई रखा गया था। और ये बात कंफर्म है कि जो डेट्स हैं ये थोड़ा आगे बढ़ने वाला है। सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि इसी मंथ एंड तक, यानी कि इसी मंथ एकदम एंड डेट्स तक, जैसे कि 30 तारीख तक आप सभी स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट होने वाला है। यानी कि आप सभी स्टूडेंट्स के पास डॉक्यूमेंट्स सभी के सभी रेडी होने चाहिए एग्ज़ाम फॉर्म्स के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है, देखिए एग्ज़ाम फॉर्म्स के लिए जो जो डॉक्यूमेंट्स लगने हैं उन सभी के ऊपर वीडियो आ चुकी है और आप सभी स्टूडेंट्स चाहते हैं कि दोबारा वीडियो आ जाए तो दोबारा वीडियो भी आ जाएगी। इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं कि सर हमें दोबारा से वीडियो चाहिए। और सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि जो फीस स्ट्रक्चर लगने वाला है एग्जाम फॉर्म्स में, क्योंकि सभी के सभी स्टूडेंट्स, आप लोग का एक चीज़ ध्यान से सुने कि आप लोग का जो सेशन है वो 20 से लेकर 23 तक है, यानी कि 2023 में आप सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए।
तो सभी स्टूडेंट्स इसी के ऊपर आप लोग का Part-2 का एग्ज़ाम जो है बहुत जल्द शुरू होने वाला है और पूरा का पूरा जो आप सभी स्टूडेंट्स का मई का मंथ है वो वापस से एग्ज़ाम फॉर्म्स और सभी स्टूडेंट्स के लिए एडमिट कार्ड का वक्त होने वाला है। यानी कि 20 मई से इसमें प्रपोज डेट लिखा हुआ है कि 20 मई से आप लोग का एग्ज़ाम है, लेकिन 20 मई से नहीं, आप लोग का मई के बाद जून फर्स्ट वीक से आप सभी स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाने वाले हैं Part-2 के। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी अपनी तैयारियाँ एकदम अच्छी तरीके से करके रखें, एग्ज़ाम फॉर्म्स के लिए डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें। अलग से भी एक वीडियो आने वाली है कि आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगने वाला है। हर स्टूडेंट्स के लिए कास्ट कैटेगरी वाइज अलग-अलग फ़ीस यहाँ पे रखी गई है एग्ज़ाम फॉर्म्स के लिए खासकर। तो सभी के बारे में डिटेल से उस वीडियो में बात करने वाले हैं कि एग्ज़ाम फॉर्म्स में बहुत सारे स्टूडेंट्स अपना यहाँ पे जाति आवास, जाति आय निवास प्रमाण पत्र के लिए वापस लौटते हैं अपने अपने कॉलेजेस से। तो वो चीज़ किन स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी के बारे में बात करने करेंगे आप लोग का। और ख़ासकर इस मंथ के एंड तक आप सभी के सभी स्टूडेंट्स अपना अपने एग्ज़ाम फॉर्म्स का डॉक्यूमेंट रेडी करके रख लें। और अपना होप करते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे अपना जो प्रेपरेशन है Part-2 का वो यहाँ पे बहुत ज़ोर शोर से लगे हैं कि आपके पास सैम्पल पेपर्स, गेस्ट पेपर्स अगर आए हैं नहीं आए हैं तो इसके बारे में भी ज़रूर बताएं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि बहुत जल्द आप लोग का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। तो ऐसे में तैयारी जो है वो बहुत ही यहाँ पे अच्छी होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स जून फर्स्ट वीक में अपने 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 एग्ज़ाम्स के लिए रेडी रहें और अपने अपना इसी मंथ के एंड तक अपना अपने एग्ज़ाम फॉर्म्स के लिए रेडी रहें। तो जो भी स्टूडेंट्स के पास अगर कोई क्वेश्चन है, खासकर खासकर यहाँ पे Patliputra University के 20-23 के Part-2 वाले स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहे हैं, अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और वीडियो अगर लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में आप लोग पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग अभी तक हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जल्दी से जल्दी जाके ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे हज़ारों स्टूडेंट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे आपके कॉलेज से, आपके यूनिवर्सिटी से, और वहाँ पे सारी चीज़ें शेयर होती है जो भी आपके प्रोफेसर्स के द्वारा कराया जा रहा होता है, सब्जेक्ट्स में जो भी चीज़ें चल रही होती है। तो अपडेटेड रहने के लिए अपने कॉलेज से, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं कॉलेज नहीं जाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी पूछते हैं सर 75% अटेंडेंस यहाँ पे कंपलसरी है कि नहीं। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि आपके कॉलेज आपके कॉलेज में खासकर कि क्या चल रहा है। तो ये सारी की सारी चीज़ें एकदम अपडेटेड रहने के लिए आप लोग हमारे Telegram और WhatsApp से ज़रूर ज्वाइन हो जाए। दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, जाके जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाए। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे, वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट्स को पता चल जाए और अपना अपना एग्ज़ाम फॉर्म्स का डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रख ले। और कोई भी अगर आपको इशू आता है एडमिशन में अभी तक आया है, होप करता हूँ एडमिशन भी Part-2 में हो गया होगा, और अगर कोई दिक्कत आ रही है तो ज़रूर इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लें और या फिर Telegram WhatsApp पे भी आप लोग पूछ सकते हैं। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट आती है। और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाएं। नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट आती है Patliputra University से आपके लिए। तब तक के लिए नमस्कार।